उसरागी जेसी भी से भूल बरसान ना है चुकि जोगी जीवगा भी छलक दिखना चाहिए जो अपरन और हत्या हो रहा था उसको डिलीजासावाल जी अपने संगठन के माध्यम से दूर करेंगे पंद्रा सीट मिला था और पंद्रों सीट हम लोग जीत के आये बैस्टमाद के लोग अगर नहीं जीत के आए तो बैस्टमाद को तिकर कर दिये जाए पॉन जैस्वाल के द्वारा भोडा और साथ में जेसीवी से स्वागत करने की त्यारी है भुलिब जैस्वाल की जो वीज़पी के नए नवेले परदेश सद्यक्ष बनाएगा हैं बात करेंगे भोडा भी है जेसीवी भी है आप भी है तमाम जो बैस समाज के लोग है होता रहता है हमारे यहां एक बेखती एक पद का सिरांत है तो दिलिब जैस्वाल जी को माइक मौका मिला है इसके लिए बहस समाज काफी खुस है कि हमें भागिदारी मिली है और दिलिब जी पार्टी को सरवांगिन रुप से मजबूत करने में सफन लोंगे हम लोग की ऐस है और दिलिब जी मिनिका और भागपा के परतेह कर्च करता और वहात्त समाज में एक उत्साव को गया देले हदें पार्टी का भी उसलाफ जाई किया है कि आपने अगर निर्णाय किया है तो निश्ची तुरुप से समाज आपके साथ रहा है और आपके साथ रहेगा टीकट कटा था लोग समाज चुनाओं में इसको लेकर बैस समाज नराज था अब नराजगी दूर हो नहीं निश्ची तुरुप से जो बैस समाज का हक है या किसी भी समाज का जो हक है हम लोग चाहते हैं कि जिसकी जितनी अबादी है उसकी इतनी भागिदारी हो पार्टी को उस दिशा में काम करना चाहिए या कुछ बेहस्ता है स्वागत करने के लिए पूरा सबसे पहले तो पूरे लोग हिरदा से यहां खरे हैं धूप में एक दम अपने नेता का स्वागत करने के लिए उसरागी जेसी भी से भूल बरसान आया चुकि जोगी जीवगा भी छलक दिखना चाहिए पूरा जेसी व पत का मामला है और समराड भीया जो पत चाहते होंगे समराड भीया रखे होंगे जो छोड़ना चाहते होंगे चोड़े होंगे कहीं कोई भाजपा में तो जो नेड़ना होता है सर समाज के लोग हैं दिलिप जैसवाल के स्वागत के लिए यहां पे आए हुए हैं और देख पूल और माला लेकर भी स्वागत के लिए यहां पर इंतजार कर रहे हैं बात करेंगे दिलीप जैस्वाल प्रदेश अध्यक्ष बनाए गए हैं कितना खुछ हैं पूरे बिहार के वैसे समाज के लोग 100% खुश हैं और हमारे सभी समाज के लोग जैस्वाल जी को बनाने के लिए केंदियन नित्यकों धनवाद देते हैं और हम विश्वास करते हैं कि जो वैस्ट के उपर जो शोशन और हत्या चार और ये जो अपरन और हत्या हो रहा था उसको दिलीप जैस्वाल जी अपने संगठन के माध्यम से दूर करेंगे और बिहार में एक नई सक्ति का संचार होगा और वैस्ट का जो वैस्ट समाज है जो अभी लगवग रामा देवी और सिर्मति पिंटू जी को टिकट कारतने से जो नाराज था उनकी कुछ-कुछ भारपाई होगी हाँ भरपाई होगी और वैस्ट समाज मज़ूत जी नाराजगी अभी तूर नहीं हुई है अभी हमारे एक सौ भी धायक जो जिला अनुमंडल में हम जहां आमरारी मानी निती जी ने जो सर्वे कराया जाती है सर्वेक्षन उस सर्वेक्षन के हिसाब से हम लोग जहां जहा है कि लगवाख हर जगा लगवाख सौ जगा हम लोग पचास हजार से उपर की संख्या में है जिला और अनुमंडल में वहां से हम लोगो टिकट मिले मैं गारांटी लेता हूं कि वह जीत के आएंगे और भाजबागे मजूत ही बलेगी एंडिय की सरकार मजूत होगी दूस हम समयल स्माज के लोग तो सब्यान को अगर normal कृट वे संख्या यां अगर सर्फ यह सब्सेंने पर समय अब हरे ऑडिया तो सब्सक्राइ cenac तिलिप जासवाल को समाज के लोग, अगर मझमूर नहीं किया सरकार दिली को, तो ढए नहीं हम बना जाता है। हम लोग पूरे समाज के लोग हम लोग अलग हो गए। भाजबा को छोड़ के चल दिये थे। अब हम लोग में खुछी आई है लाहर आई है हम लोग फिर बैस एंडी एक से सरकार में हम लोग बैस समाज को मजबूत करने का काम करेंगे मैं डॉक्टर अनिलनल वेस्ट बात करेंगे क्या कुछ कर रहे थे मेरा मेरा कहना था कि हर पांच साल पर चेंजिंग होना भी जरूरी है लेकिन हमारे कहने का मतलब लोगों मौन की नराजगी है बहुत सारा तरह की बात है अंदुरूनी में नहीं कर सकता हूं लोगों का कहना है मेरा तो कहना नहीं है तो आप देखे ना बिहार का रिजल्ट आप देखे है ना कि किस हिसाब से नहीं दिलवा पाए इसलिए हम लोग इस बार पवंज सवाल के साथ पूरे समाज इनके साथ है हम लोग बेक्तिगत समाज की बात नहीं करेंगे सभी समाज इनके साथ है ब वाले विधान सभा के चुनाम में हम लोग बहुत ही आगे परेंगे हम लोग एक पवन जैस्वाल जी के मैं सिपाही हूं और उनके कंदव से कंदव मिलाकर सिभर में चलने का काम करता हूं उनके आदेशान अनुसार इसका नराजगी था वे समामाज को टिकट समान दे रहे तो यहां है कि मैं यह कह रहा हूं तो उसी समाज को टिकट में ता लेकिन बैस समाज के रमा देवी को टिकट काट कर और किसी अन्य समाज को क्यों दिये गया इसलिए पुरा बिहार में नराजगी था इसका अगर इनको दिलिप्यासवाल को पर देश दक्ष नहीं पनाया जैता तो दुवाज़ार पाचीस में विकल्ब के रूप में हम लोग किसी अन्य पाटी को समरते हैं, किसी भी हम अपने कंडिडेट उतारते हैं, हाँ हर सीट पर उतारते हैं, बैस समाज से सभी जाती को हम लोग, चुनाम अगराज था, नराज थे आप लोग क्या, बिल्कुल कहीं कोई नराजगी नहीं थी, पूरे बिहार में बहुत समाज के सभी लोग एक जूट थे और एक जूट होकर सभी लोगों ने मोदी जी को प्रधान मंत्री बनाने के लिए एक जूट होकर NDA को मदद किया, NDA को जिताने का काम किया और आगे भी इसी प्रकार से बना रहेगा कही कोई नराजी की बात नहीं है ये एक बिवस्ता है, एक बिवस्ता है कि हमारे दल में भारतिये जन्ता पार्टी में कि जब कोई बेक्ती एक पत पर रह सकता है जैसे ही समराज चोधरी उपनूप मंत्री बने तो उनको अध्यक पत छोड़ना था और दिलिब जैसवाल जी भी मंत्री बने है, इसके बाद परदेश अध्यक्ष बने है इनको भी मंत्राले छोड़ना होगा कोई एक बेक्ती एकी पत पर रह सकता है ये पार्टी के समिधान में ऐसी बिवस्ता है एक दम समान दे रहे थे, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है एक पार्टी की एक बेवस्ता है, संगठन की एक बेवस्ता है बेवस्ता के अनरूप अध्यक्ष बनाया गया है और भारतिय जंता पार्टी का विचारधारा अन्यदलों से अलग है पूरे देश में जानी जाती है पूरे दुनिया में जाती है विश्व का सबसे बरा राजनेतिक संगटन है और अपने विचारों और अपने समिधान के इसाब से काम करती है सभी का सम्मान करती है और सब का साथ सब का विकास सब का परियास और सब का विश्वास प्रधान मंत विए विभादन करने के लिए नहीं दोग तक हो जरेखी भी गोड़ा और प्लमना लेकर घड़े हैं जिलिव जैस्वाल के स्वागत के लिए पौन जैस्वाल भी है जो ढ़ागा से विधायक हैं और तमाम बैस समाज के करता अखिल भारतिये बैस समाज के जो लोग हैं वो भी स्वागत के लिए खड़े हैं बराज को नितना ही इसे तमाम पुल करता बने रहा पश्ट भी आज हर खंड देख रहे हैं पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशिया नहाँ ये लो मुँ मिठा करो आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे जॉब छोड़ दिया है मतलब ये घर कैसे चलेगा हम करेंगे क्या और माबाबुजी क्या बोलेंगे इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाए अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहा अपना घर भी तो नहीं है वहाँ इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हो अपने पुर्णिया में घर ले लिया है पुर्णिया के e-homes panorama में पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं e-homes panorama बड़ा घर आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सग अड़े अब क्यों मूमीठा करवा रही हो क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे है घर वापसी की खुशी पुर्णिया में e-homes panorama के संग e-homes panorama luxurious, lifestyle redefined